हेलो दोस्तो याराना आयोटी गुरू में आप सभी क्याक बार फिर से स्वागता है दोस्तो आज की दोड़े में हम लोग एक काफी इंट्रेस्टिंग प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं जो हमारा खेत होता है खेत को वाटर पंप से हम लोग सिचाई करते हैं तो उसमें हम के थुरू अपने वाटर पंप को भी ऑन कर सकते हैं और सोईल मौश्य सेंसर के थुरू हम लोग रियल टाइम मेजरिंग कर सकते हैं कि हमारा जो नमी है खेत में वो कितना है और अभी हमको वाटर पंप आन करने की जरूरत है कि नहीं है तो चलिए इस प्रोजेक्ट को कंप ओके गाईश तो जैसे कि आप देख बारे में अपने कंप्यूटर स्कीन प्रा गया हूं और चलिए हम इस प्रोजेक्ट में यूज होने वाले कोड की तरफ चलते हैं तो बैसिकली इस प्रोजेक्ट में जो हम यूज करने वाले कोड यहां पे हमने कोड पहले से ही बना के रखा है और इस कोड का हम यूज करने वाले हैं और पहले तो हम कोड को समझ लेते हैं कि इसमें होगा क्या तो बैसिकली यहां पर हम यूज करने वाले हैं वाइफाई लाइब्रेरी का उसके बाद यहां पर हमारा जो होस्ट होता है और उसके बाद जो हमारा होस्ट होता है इसका यूज करने वाले एन जो हमारा Wifi का inappropriate होता है और इसे सोऌइल मॉस्चर पिं में हमने की आद किया है में घर नियरो किया है कि इन इंपूर दिया है कि हमारा सेंसर को इन पूर Koh पर उसके बाद यहां हमने क्या क्या को करते हैं हमारा सेटमूर को को पूर की alpha वो हमारा connection उसके साथ through connect हो जाएगा जो भी हमने SSID password को डाला है उसके बाद यहां पर connect होने के बाद हमको एक IP address भी मिल जाएगी जो कि हमारा एक IP address generate कर देता है इसकी कोई जरूरत नहीं है अगर आप इसको आटाना भी चाहते हैं तो यह print कर वा रहा हूं हमारा connect होगा तो firebase से string में जो हमारा motor status होता है अगर उसमें पहले से tag बने नहीं होंगे हम दिखा देते हैं firebase जो हमारा है अगर उसमें से पहले से tag बने नहीं होंगे तो वह आपर automatically zero set कर देगा है उसके बाद यहां पर हम लेख लूप चला रहे नि लूप में एक इंटीजर वैलु को यहां पर बने के बाद यहहां पर बनीच कर रहेuss कि हमारा जो वालू रहे वह पर्सेंटेज में डिवाइड पर्सेंटेज में आजाए तो उसके बाद हमने क्या किया कि हमने बस की की इतना कर दिया कि net है वो वैलू परसेंटेज में आ जाए उसके बाद हमने क्या कर दिया जो फायर्वेस का इंट मलब की जो फायर्वेस में सॉयल मौश्चर का हमने जो टैग लिया है उस टैग में सॉयल मौश्चर में यहां पर हमने इसको स्टोर करवा दिया यहां पर सेट इंट जो हमारा है प्रिंट कराया है और जो हम डाटा को श्टोर कर रहे हैं वो पर्सेंटेज में नहीं स्टोर कर रहे हैं कि उसके बाद जो हमारा मोटर स्टेटस है उसके बाद जो हमारा मोटर स्टेटस को इस्ट्रिंग वैलू में गेट कर रहे हैं मतलब कि यहां पर जो हमारा मोटर का स्ट्रिंग वैलू में गेट करने के बाद हम क्या कर रहे हैं इसको स्ट्रिंग वैलू में इस्टोर कर ले रहे हैं इस्टोर करने के बाद हम क्या कर रहे हैं यहां पर हमारा इस्टेटस वैलू होता है जो वन होता है तो हम क्या कर रहे हैं मोटर यहां पर एक सीरियल प्रेंट एक कंडिशन लगा रहे हैं अगर हमारी वैलू क्या है जीरो होती है इसे पर कंडिशन हम लगा है अगर हमारा जो वैलू है वह जीरो होता है तो हमारा जो मोटर हो जाएगा सीरियल प्रिंट में हमने सो करा दिया है उसके बाद हमारा जो मोटर है वह लो हो जाएगा उसके बा करेंगा उसके बाद यहां पर जो हमारा मोटर का स्टेटस है उसको भी यहां पर फेच करेंगा यह सारी चीजे हमने कर ली और अभी हमारा जो फायर वेस का करेंगे तो हमने काफी सारी वीडियो में बताया है लेकिन मैं थोड़ा सा बता देता हूं आपको फायर वेस यहां में आ जाना है मैं आपको दिखा देता हूं फायर वेस थोड़ा सा मैं बता देता हूं यहां फायर वेस आपको ओपन कर लेना है उसके बाद आपको अपने ग हम यहाराना टेस्ट करके हम यहाँ पर डाल दे रहे हैं उसके बाद यहाँ पर continue पर हमने क्लिक कर दिया and continue यहाँ पर हमारा इस सेलेट करने के लिए कुछ यहाँ पर analytics यहाँ पर कुछ भी आप स्कुर्श क्रियुक्त करता है तब तक वीडियो और अभी हमारा जो ॉष्टयट है वह कृट्व पर क्रियुक्त कर देते हैं जैसे ही तो मारा यह क्या करना आप्म बील्द करना है उसके बाद यहां पे रियल टाइम डेटाबेसद ठाघ हम ने सेलेट किया और यहां पर हमको database को create करना होगा अगर आप new project बना रहे हैं तो यहां पर basically अभी हम आप create database पर click करते हैं and finally हमने create database पर click किया उसके बाद next next पर click करते हैं and next पर click करने के बाद इसको test mode में रखना है यह चीज़े आप ध्यान में रखना मैं पहले ही बता दे रहा हूं मैंने काफी सारे वीडियो में पहले ही बताया क्योंकि आप लोग अगर इस चीज़ का नहीं करते हैं तो आपका जो project है वह work नहीं करना बंद हो सकत यहां पर URL हमारा यह और URL को हमको कैसे डालना है यहां पर copy कर लेना इस URL को and as it is जैसे ही हमने डाला यहां पर इस URL को ऐसे डाल सकते हैं यहां से copy करना है उसके बाद कॉम तक यहां से copy करके यहां पर paste कर देना है and second इतना ही चीज़े करनी है आपको और बाकी की चीज़े करते हैं इतना सारी सीचे हमने कर दिया अभी हमको जरूरत है अथ की तो यह अथ हमको कहाँ पर मिलेगा इसको हम बोलते हैं API की तो यह अथ हमको मिलेगे हाँ पर प्रोजेक्ट सेटिंग में आने के बाद यहां पर आपको सो करेगा नो API की फॉर्ट इस प्रोजेक्ट तो इसका सेलुशन में आप लोगों को बता देता हूं इसका सेलुशन आपका यह होगा कि हमको यहां पर एक इंड्रोइड आयप यहां पर क्रियेट करना होगा है फाइनल मैं कोई सभी एक नाम दे देता हूं यहां पर प्रोजेक्ट का नाम दे देता हूं पहले तो यहां पर कुछ नहीं करना कि वह रजिश्टर आप पर क्लिक कर देना है रजिश्टर आप पर हमने क्लिक कर दिया और यहां पर यहां पर जिसन डाउनलोड करने की लिए यहां इसको डानलोड कर लिए यहां पर यहां पर आपको को यहां पर API की नहीं सो करेगा जो हमने जसन फार्म में डाउनलोड किया इसको हम ओपन करते हैं जैसे ही हमने यहां पर ओपन किया तो यहां पर हमको मिल जाएगा API की तो यह है हमारा API की यहां से इसको कॉपी कर लेना है and copy करने के बाद आपको चले जाना है अपने एक प्रोजेक्ट में जो हमने हमारा code है इस code में यहाँ पे project यहाँ पे app में इसको डाल देना है यह चीज़े ध्यान में रखना यहाँ जो double underscore की बीच में हमने डाला है ऐसे ही आपको भी डालना है तो यह रहा हमारा complete project और आप लोग अभी इस project को यहाँ पे हम compile करते हैं और इसको upload करते हैं और अभी हम यहाँ पे पहले तो अपने tools में आ जाते हैं tools में आने के बाद port को select कर लेते हैं यहाँ पे पहले board select कर लेना है आपको ESP 32 में upload कर रहा हूँ आप लोग इसका ESP 8266 में आप लोग इसका यूज कर सकते हैं और यहाँ पे मैं इस project यहाँ पे select कर लेता हूँ com port यहाँ पे पोड़ सेलेट करना है उसके बाद यहाँ पे project code को upload कर देना है और यहाँ पे पोड़ हमारा upload हो रहा है तो अब हमारा यहाँ पे कोड है वह compile हो गया और compile होने के बाद uploading start हो गया तब तक मैं आप लोगों को एक चीज बता देता हूँ अगर आप लोग इस project में जो code है हमने यूज किया इस code को आप लोग को यूज करना चाहते है तो आपको गूगल पर आ जाना है सिंपली या राना हमारा जो code है वह upload हो रहा है ओके गाइस अभी हमारा जो code है वहाँ पर successfully upload हो गया है और upload होने के बाद आप लोगों को मैं बता देता हूँ आप लोग सरकीट डाइग्राम जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं इस सरकीट डाइग्राम को आप लोग यूज करके अपने प्रोजेक्ट पर साथ कनेक्शन कर सकते हैं और तो और यहां पर अगर आप लोग इसका कोड डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोग याराना आयोटी गुरू डाटीन वेबसाइट पर आ जाईएगा यहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और यहां से सरकीट डाइग्राम को भी डाउनलोड कर सकते हैं कर सकते हैं दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और आप लोगों के लिए काफी हेल्फुल रहा होगा यह प्रोजेक्ट और भी अपने इस प्रोजेक्ट को अपने फ्रेंड के साथ सेयर कर दिए ताकि उनको भी इस प्राब्लम से दोसर मिल जाए तो बस दोस्तों फिलाल वीडियो में इतना ही और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर दिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को सेयर कर दिए और अगर आप लोगों को इस वीडियो से लिए कोई भी क क्यार्ट कियार्ट